कि जब मैं देखता हूँ कही न कही कॉंग्रेस के साथ ये जो इंडी अलाइंस तयार हुआ है इसके एक नेता स्टैलिन वो वहाँ चेन्नई में बोलते हैं कि हमारा जो सनातन धर्म है हमारा जो हिंदु धर्म है उसके बारे में वो कहते हैं कि हिंदु धर्म ये मलेरिया और यह कोवीड जैसा है और जैसे मलेरिया डेंगू और कोवीड को खतम कर देना चाहिए वैसे सनातन धर्म को खतम कर देना चाहिए द दोस्तों उसके तुरंत बाद कॉंग्रेस के अद्यक्ष खरगेजी का बेटा प्रियांक खरगेजी जो करनाटक का मंत्री है वो भी कहता है ये सनातन धर्म ये हिंदु धर्म ये मलेरिया और डिंगु जैसा है इसको खतम कर देना चाहिए उसके बाद दोस्तों उत्तरप्रदेश में भी इनका साथी कहता है सनातन धर्म को खतम कर देना चाहिए अरे जिस धर्म को और जिस संस्कृति को बचाने के लिए पृत्विनाज चहार और महाराणा प्रताप ने अपना बलिदान दिया आज उस सनातन को समाप्त करने की बाद अगर कॉंग्रेस पार्टी करती है तो मैं राजस्तान वालों को पूछना चाहता हूँ कि क्या ऐसी पार्टी को आप सत्ता पर रखोगे अरे जो सनातन का नई वो किसी का नई जो राम का नई वो किसी का नई जो शाम का नई वो किसी का नई और अगर यहाँ पर इनके मनसूबे यह सनातन को मिटाने के है तो आज किसम खाईए कि कॉंग्रेस के नेताओं को राजनिती से मिटा कर ही अब हम दम लेंगे सनातन की ताकत क्या है सनातन का दम क्या है ये एक बार हम कॉंग्रेसियों को दिखाएंगे